Hello hello good morning friends and welcome back to the channel kavya ki duniya। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो जी आज है दिन बुधवार का, तारीख है 20 नवंबर और ये सुबह का टाइम है और अभी टाइम हो रहा है नौ साढ़े नौ के आसपास का टाइम हो रहा है, मतलब इतना टाइम हो रहा है। तो जी जैसा कि आप सबको पता ही है सर्दियाँ आ गई हैं, तो सर्दियों की वजह से काम कितने बढ़ते हैं। सबसे मेन तो कपड़े होते हैं, बस वही है। आज जो है ना बेडशीट भी मैंने मोटी वाली बिछाई है, क्योंकि अब जो है ना जो कॉटन वाली बेडशीट थी ना वो लगती है ठंडी और बच्चों को ठंड लगने का डर रहता है, इसी वजह से तो मैंने अब ये मोटी मोटी बेडशीट जो भी थी मेरे पास वो मैंने निकाल दी हैं। और जब ज़्यादा सर्दी होगी तो वो जो गर्म कंबल वाली हैं, जो हल्के कंबल होते हैं, उनको मैं बिछा दूंगी। अभी फ़िलहाल के लिए ज़्यादा सर्दी नहीं है, शुरुआत की है तो ये काम कर जाएगी। बस उसके बाद जो है ना अब इनके किसी के मैचिंग के मेरे पास पिलो कवर तो है नहीं, तो जो भी मेरे पास बेडशीट अवेलेबल है उन्हीं के पिलो कवर मैं इसमें ऐड कर दूंगी, तकिए में डाल दूंगी और बस ऐसे ही लगा दूंगी। बच्चे जो है ना नहा लिए हैं और बच्चों की जैसा कि आप सबको पता ही है छुट्टियां चल रही हैं, ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, तो इसी वजह से बच्चे घर से ही पढ़ रहे हैं, अपना काम जो है ना वो सब कर रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि पोल्यूशन की वजह से अब छुट्टियां जो है ना ज़्यादा भी बढ़ा दी हैं, 23 कर दिया गया है। पहले 21 को स्कूल खुलने वाले थे, लेकिन अब 23 कर दिया गया है। अब आगे देखो कितना टाइम हो जाएगा। तो जी बस मेरा खाना पीना बन गया था, मतलब उर्वी के पापा आजकल खाकर ही जा रहे हैं, लेकर नहीं जा रहे हैं लंच वगैरह, तो बस खाकर गए थे। तो मैंने आलू मेथी की सब्ज़ी बनाई है और <clears throat> रोटियां सेकी थी, बस वो सब जो है ना खा पी कर चले गए थे। और उसके बाद जो है ना बर्तन मेरे अभी तक ऐसे ही पड़े हुए थे, बस वो बर्तन वगैरह मैं साफ़ कर रही हूँ। तो जैसा कि आप सबको पता ही है कि छुट्टियाँ चल रही हैं, दूसरी चीज़ शादी सर पे है और शादी की वजह से काम जो है ना इतना बढ़ रहा है, तो एक तो शॉपिंग पूरी नहीं हो पा रही, दिन के दिन तक भी है ना शॉपिंग ख़त्म ही नहीं हो पा रही, कितनी भी कोशिश कर लो यही रह जाता है कि कभी ये रह गया कभी वो रह गया। तो बस आज भी मुझे लग रहा है कि मेरा कोई ना कोई सामान रह गया है और आज मुझे फिर से मार्केट जाना पड़ेगा। इवन मम्मी मुझे बुला रही थी, बोल रही थी घर पे आ जाइए आज, तो लेकिन मैं वहाँ भी नहीं जा पा रही हूँ क्योंकि मुझे जो है ना ज़रूरी काम है और हमारे यहाँ पे जो बुध बाज़ार लगता है मुझे उसी में से काम है, तो इस वजह से मैं वहाँ पर गई नहीं। और कल सगाई है, कल सगाई में जाना है, तो कल के लिए सारी तैयारियाँ मेरी पूरी हैं, लेकिन जो एक आध चीज़ रह गई है उसके लिए मैं सोच रही हूँ कि आज मार्केट चले जाऊँ और दूसरी मेहंदी वगैरह लगा लूँ सर में, तो बस। लेकिन ठंड इतनी हो रही है तो मेरा तो मन नहीं है बिल्कुल भी। दूसरा ये है कि मुझे मेहंदी लगा के कोई फ़ायदा है नहीं और मुझे तो सर पे रखना है पल्लू, तो इस वजह से क्या ही ज़रूरत है मेहंदी वगैरह की, तो मैंने मतलब अपना माइंड कर दिया चेंज। तो शादी में जैसा लगेगा कि मुझे शादी से पहले लगानी चाहिए तो मैं देखूँगी, तो अभी फ़िलहाल के लिए तो मैंने अपना माइंड ड्रॉप कर लिया है, अब मैं नहीं लगा रही हूँ मेहंदी सर में।
तो जी बस बातों ही बातों में मेरे बर्तन धुल गए। अब मुझे ये कढ़ाई साफ़ करनी है। अब ये कढ़ाई साफ़ करने में जितने सारे बर्तन में टाइम लगता है उतना ही कढ़ाई में टाइम लगता है। तो कढ़ाई को जो है ना राख डालनी पड़ती है, राख से साफ़ करना पड़ता है। ये कढ़ाई अगर आप इसको ऐसे ही छोड़ दोगे तो बस फिर से और ज़्यादा जो अगले दिन आप कुछ भी बनाओगे वो फिर से इस पर रह जाएगा, फिर ये डबल हो जाएगी। तो इससे अच्छा है आप अभी के लिए इसको साफ़ कर दो तो बेटर है। तो जी मैंने थोड़ी सी राख डाली और इसको अच्छे से मांजा तो देखिए थोड़ा सा साफ़ हो गई है। अब मे बी और भी चमके। तो जो ये पीछे की तरफ कालिख होती है ना, ये तो बहुत कम छूटती है और कितनी भी जान लगा लो आप, मुश्किल है कि ये छूट जाए। लेकिन मेरे हाथों में जितनी जान थी मैंने उतनी कोशिश कर ली है और देखिए फिर भी जो है ना ये रह ही गया है। तो जी बस यहाँ पे जो है ना इसको अच्छे से रगड़ ही रही थी मैं इसी वजह से कि साफ़ हो जाए, क्योंकि मुझे है ना इसको देख के थोड़ी इरिटेशन होती है कई बार। लेकिन फिर भी जो है ना जितना मेरी अंदर हिम्मत थी उतनी मैंने इसको साफ़ कर दिया है। उसके बाद मुझे लगे हाथ लगा था कि ये जो स्लेब वगैरह है ना मेरी, इसको भी साफ़ कर देती हूँ। ये जब से आई है ना तब से लगी है, तब से अब तक साफ़ ही नहीं हो पाई है ये। और इस पर जो हल्की फुल्की धूल मिट्टी है ना वो कपड़े से ईजिली साफ़ हो जाती है। ये ज़्यादा अच्छी चीज़ है इसकी कि हाँ बहुत अच्छे से गीला सा कपड़ा लो और अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो बहुत, क्योंकि ये प्लास्टिक है ना इसी वजह से शायद साफ़ हो जाती है, वरना फिर वही होता है, इसका भी हाल स्टील वगैरह की होती। तो चलिए अभी स्लेब वगैरह साफ़ हो गई है, काउंटर टॉप रह गया है। तो यहाँ पे जो है ना गैस को भी साफ़ ही कर रही थी अच्छे से। और गैस को साफ़ करना होता है तो बस यही होता है कि सबसे मेन जो चीज़ होती है ना मुझे यही लगती है कि पानी डालो और हल्का सा जूना इस पर लगाओ तो अच्छे से साफ़ हो जाएगी। जो आपका टाइम है ना, जो कपड़े से साफ़ आप करते हैं वो बच जाएगा। उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, इवन मुझे इसमें कम लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि मेरा अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है ना, मैं उससे बता रही हूँ कि गैस को धोने में इतना टाइम नहीं लगता जितना अगर आप कपड़े में रगड़ा रगड़ी करोगे ना तो उससे ज़्यादा उसमें इसमें कम टाइम लगता है। तो बस मुझे ये आइडिया अच्छा लगता है तो मैं फटाफट से कर देती हूँ। इवन मैं तो शाम को दोपहर जब भी मुझे जैसा लगता है ना, जब जिस टाइम मुझे साफ़ करनी होती है तो मैं उसी टाइम कर देती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स अभी फटाफट से बस गैस वगैरह मेरी धुल गई है, साफ़ हो गई है। तो जी बस किचन फाइनल हो गई है। तो बस यहाँ पे देखो धैर्य कैसे घूम रहा है, ये देखो मतलब इनको जो है ना जुराब पहनने में इतनी दिक्कत हो रही है आजकल बहुत ज़्यादा से कि मतलब आदतें थी नहीं वो वाली कि जुराबे वगैरह या टोपा वगैरह लगाना है तो वो चीज़ नहीं है। तो अभी जो है ना धीरे धीरे इनको आदत होगी और उसके लिए ना इनको अपने अपने आप को खुद को तैयार करना ही होगा, क्योंकि अब तो क्या होगा कि अब तो मैं मुश्किल है कि मैं हटा दूँ इनको, कि मैं जुराब वगैरह पहनना बंद करवा दूँ, क्योंकि सर्दी जो है ना हमेशा पैर से स्टार्ट होती है। पैर से जो सर्दी चढ़ती है ना वो सबसे ज़्यादा होती है कि बच्चों को उसी चीज़ से बचाना चाहिए। तो आज मैंने ना धैर्य को नहलाया भी था, तो नहलाने वहलाने के बाद फिर इसको जैकेट वगैरह भी पहना दी थी और जुराब वगैरह भी पहना दी। अब ये इसके ऊपर है कि कितनी देर तक ये मतलब रखेगा। तो जी बस उसके बाद जो है ना मैं यहाँ पे झाड़ू वगैरह लगा रही थी और जस्ट उसके बाद मेरा पोछा रह गया था, पोछा लगाना है मुझे।
कपड़े वगैरह मैंने सुबह ही मशीन लगा दी थी, तो जब तक मेरा खाना वगैरह बना था ना तब तक मेरे सारे कपड़े धुल गए थे। और कपड़े जो है ना मैंने ऊपर भी सुखा दिए हैं सारे, जितने भी मतलब बेडशीट वगैरह थी सब मैंने आज धो दिए हैं। और गर्म कपड़े जो है ना निकाल के मैंने एक बार उनको पानी में निकाल दिया है, मतलब मशीन में घुमा दिया था, बच्चों के कल घुमा दिए थे और अपने जो है ना अपने और इनके पापा के वो आज घुमाए हैं। तो ये भी एक काम बढ़ जाता है सर्दियों में कि आप ये कह लो कि दोबारा से नए सिरे से जैसे आप धो के रखते हो वही है, निकालने हैं गर्म कपड़े तो धो के निकाल के धोने ही पड़ेंगे, बस ये होता है। तो जो <clears throat> कंबल वगैरह है ना वो तो हमने धोया था हाथ से ही ऊपर छत पे, तो छत पे धो के सुखा दिया था, मतलब तीन दिन तक आराम से सूखा रहा वो, तब तीन दिन में अपने आप सूख गया और हमने मशीन में नहीं डाला उसको। तो जो मशीन में घुमाने की बजाय जो हम फैला के अच्छे से साबुन ब्रश से धोते हैं ना, वो वाली सफाई चाहिए थी, वो वाली क्लीनिंग जो है ना मतलब कंबल में आनी चाहिए थी, तो वो वाली क्लीनिंग चाहिए थी, तो इसी वजह से छत पे फैला के धो दिया था, जस्ट आराम से सूख भी गया है। तो अब जो है ना हम इजीली ओढ़ भी रहे हैं। तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाया ही था, और स्टार्टिंग में जब मैं उसकी तह कर रही थी तो वो बहुत अच्छे से सूख गया था, क्योंकि अभी इतनी ठंड नहीं थी तो धूप जो है ना निकल ही रही थी। तो जी शादी की शॉपिंग में मेरा सब कुछ हो गया है, बस रह गया मेरा क्या कि मतलब बच्चों के सॉक्स वगैरह रह गए हैं, तो मैं सॉक्स वगैरह नहीं लेकर आई थी। मेरा मतलब माइंड ये था कि जो रखे हुए हैं सॉक्स मैं वो निकाल लूँगी, लेकिन जब मैंने उनको निकाला और उनकी हालत देखी ना तो मुझे मेरा खुद ही मन नहीं करा कि मैं उनको पहनाऊँ। और सॉक्स वगैरह ये ऐसी चीज़ होती है, ये हर साल लेनी ही पड़ती है आपको, आप कितना भी अपना माइंड सेट कर लो लेकिन नहीं हो पाता एडजस्ट ना, तो लेनी ही पड़ती है हमेशा। तो इसी वजह से मैंने सोचा कि ले लेती हूँ और अपने लिए भी ले आऊँगी और इनके लिए भी ले आऊँगी। बाकी सब चीज़ हो गई है अरेंज। बाकी कल आपको सीधा जो है ना सगाई के दिन ही आपको अपना पूरा लुक जो मेरे को क्या पहनना है क्या है सब कुछ मैं आपको कल ही दिखाऊंगी। तो सगाई का शायद मैंने आप लोग के साथ शेयर नहीं किया अभी कुछ भी कि कल सगाई वाले दिन मुझे क्या पहनना है। शादी वाले दिन का लहंगा वगैरह मैंने सब आप सबके साथ शेयर किया था। तो शादी का है मेरा साड़ी पहनने का डिसाइड, तो वो आप कल ही देखिएगा।
तो जी दोपहर का डेढ़ बज गए, ये देखो टाइम हो गया डेढ़ बजे का। बस काम वाम करा, उसके बाद ये सिलाई करी है, ये वाला सूट एक बनाया है। और बाजू तो डिज़ाइन विज़ाइन नहीं डाला बाजू में, क्योंकि मुझे इसका कपड़ा ऐसे ही लग रहा था, तो मुझे लगा ज़्यादा दिन चलेगा नहीं, तो बस ये हल्की सी लेस लगा दी है इस पर, ये देखो। और पतली सी लेस है, बड़ी सुंदर लग रही थी गोल्डन कलर की, तो मैंने ये लगा दी। अब ये अच्छी लग रही थी, इससे थोड़ा लुक बन गया इसका। सूट है ये और फुल लेंथ मतलब बनाई है, क्योंकि इसके साथ पैंट बनाई है मैंने। सलवार वगैरह तो अब पहनी नहीं जाती हैं, तो आने जाने में वैसे भी जो है ना अब पैंटें वगैरह चलती हैं, तो पैंटें ये पैंट भी रेडी कर दी मैंने। ये देखो नैरो प्लाजो पैंट है और जेब वगैरह लगा के बनाई है, ये इसकी जेब है।
बच्चे बाहर खेल रहे हैं और मतलब सिलाई करते करते ना सुई घुस गई हाथ में, ये देखो। बहुत ज़्यादा मतलब दर्द हो रहा है, बिल्कुल कट सा गया, बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। और अब मैं थोड़े से बर्तन धो के आई हूँ ना तो और भी ज़्यादा साबुन वगैरह इसमें लग गई, बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है ये अब। अब मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि इसकी तुरपाई वगैरह कैसे होगी। सोच रही हूँ इसकी तुरपाई बाहर ही करवा लूँ अब, क्योंकि अब टाइम तो है नहीं। चलो देखते हैं बाकी होता क्या है। तो अभी के लिए तो ये वाला वीडियो मैं यहीं एंड करती हूँ। सो शाम को जाना है, थोड़ी सी और शॉपिंग रह गई। कल है सगाई, कल सगाई में जाना है। तो अभी तक जो है ना शॉपिंग कंप्लीट नहीं हुई है और मैं गई थक, घूमते घूमते ना मैं थक गई, मेरे तो सर में दर्द हो गया। दूसरा घूमो फिर सिलाई करो तो उसके चक्कर में परेशान सी हो गई। और कल सगाई का व्लॉग आप सबको दिखाऊंगी और क्या क्या मैं उसके लिए लेकर आई हूँ, क्या क्या दूंगी उसे, वो सब चीज़ें मैं आप सबको दिखा दूँगी एक दिन। जैसे तो जी इस वाले वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। पसंद आया हो किसी भी वजह से तो प्लीज़ लाइक के बिना चैनल को मत जाना। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.